नमस्कार दोस्तों, SSC gd दोस्तों आज आपके लिए लेके आए हैं स्टैटिक जीके का पार्ट, यानी कि स्टैटिक जीके की प्रश्नोत्तरी। उम्मीद करता हूं यहां से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। टोटली आपके महत्वपूर्ण प्रश्न रहने वाले हैं, पिछले पेपर में पूछे गए। पहला प्रश्न आपका SSC gd, पहला प्रश्न है यूनेस्को सूची वाला, और यहां पर प्रश्न पूछ लिया है कि कोणार्क का जो सूर्य मंदिर ओडिशा में है इसे यूनेस्को सूची में कब शामिल किया गया है, ये आपको बताना है। पहला प्रश्न है कोणार्क का सूर्य मंदिर को विश्व धरोहर स्थल यानी कि यूनेस्को सूची में कब शामिल किया गया है। ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी। ऑप्शन ए यहां पर आपका सही उत्तर हो जाएगा। 1984 में इसे यूनेस्को सूची में शामिल किया गया है। कहां पर भाई? ओडिशा में स्थित है कोणार्क का सूर्य मंदिर, ये आपको याद रखना है। कोणार्क के सूर्य मंदिर का जो चित्रण है कितने रुपये के नोट पर है ये आपको बताना है। तो 10 रुपये के नोट पर कोणार्क के सूर्य मंदिर की चित्र, जो इसका चित्र अंकित होता है, ये आपको साथ में याद रखना है। आगे देखो दूसरा प्रश्न अपन बात कर लेते हैं। दूसरा प्रश्न है झीलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पेट्रोलॉजी, पोमोलॉजी, ऑस्टियोलॉजी या लिम्नोलॉजी। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी लिम्नोलॉजी। लिम्नोलॉजी कहलाएगा झीलों का अध्ययन, पेट्रोलॉजी कहलाएगा चट्टानों का अध्ययन। किसका अध्ययन? चट्टानों का अध्ययन, चट्टानों का अध्ययन पेट्रोलॉजी कहलाएगा। अगला है पोमोलॉजी, तो पोमोलॉजी हो जाएगा फलों का अध्ययन। किसका भाई? फलों का अध्ययन, फलों का अध्ययन। और ऑस्टियोलॉजी हड्डियों का अध्ययन या हड्डियों का अध्ययन, याद रखना ये आपका हड्डियों का अध्ययन, हड्डियों का अध्ययन। तो ये भी आपको साथ में बाकी याद रखना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी लिम्नोलॉजी, झीलों का अध्ययन कहलाता है। तीसरा प्रश्न आपके सामने आ चुका है, पन्नालाल घोष का संबंध निम्न में से किस वाद्य यंत्र से है? SSC gd एक प्रश्न छपेगा आपका वाद्य यंत्र से। पन्नालाल घोष का संबंध किस वाद्य यंत्र से है ये आपको बताना है। पन्नालाल घोष हो चाहे हरिप्रसाद चौरसिया हो, तो पन्नालाल घोष और हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध आपका हो जाएगा बांसुरी से। ऑप्शन यहां पर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। बांसुरी वादक है पन्नालाल घोष और हरिप्रसाद चौरसिया, हरिप्रसाद चौरसिया, ये भी आपको ऑप्शन में देखने को शब्द मिल सकता है। हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष। जाकिर हुसैन तबला वादक कौन है? जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन, किशन महाराज, ये आपके तबला वादक हो जाएंगे। सितार वादक कौन है भाई, कौन बताएगा इसका कमेंट में जल्दी से उत्तर। और जो आपके अमजद अली खान हो जाएंगे सरोद वादक, अमजद अली खान, अमजद अली भाई, अली खान, जो भी अली आपको पीछे वर्ड मिले वो आपके सरोद के हो जाएंगे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बाकी देखो चौथा प्रश्न ले लेते हैं। चौथा प्रश्न यहां पर पूछा है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? इसका उत्तर सबसे पहले कौन देगा?
24 अप्रैल बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा 24 अप्रैल। 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व जल संरक्षण दिवस, विश्व जल संरक्षण दिवस, विश्व जल संरक्षण दिवस 22 मार्च। बाईस बाईस मई को भाई, 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस, पृथ्वी दिवस, पृथ्वी दिवस और 22 मई को जैव विविधता दिवस, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, विविधता दिवस। ये 22 का आंकड़ा आपको याद रखना है, 22 22 22 और 24 अप्रैल आपका राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। पांचवें प्रश्न की ओर चलते हैं। अच्छा प्रश्न है, यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, ये आपको बताना है। यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? यामिनी कृष्णमूर्ति भाई कुचिपुड़ी भी है, भरतनाट्यम भी है। ऑप्शन यदि कुचिपुड़ी मिले तो ये आपका सही उत्तर, वरना भरतनाट्यम भी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। आगे देखो, भानुजी महाराज, लिच्छुन महाराज, अच्छन महाराज, ये आपके कथक के हो जाएंगे, ये भी आपको याद रखना है, सुखदेव महाराज। ठीक है, अगला देखो पांचवा और अगला छठा प्रश्न आपका ये आ चुका है, लावणी किस राज्य का लोक नृत्य है? लावणी किस राज्य का लोक नृत्य है, ये आपको बताना है। इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, महाराष्ट्र का हो जाएगा लावणी लोक नृत्य। किस राज्य का? महाराष्ट्र राज्य का हो जाएगा। लावणी हो चाहे लेजिम हो, ये आपके महाराष्ट्र राज्य के हो जाएंगे। बाकी यदि मैं बात करूं, आपके सामने ऑप्शन है ओडिशा, तो ओडिशा का कौन कौन से हो जाएंगे भाई? ओडिशा के कौन कौन से? गोटीपुआ, घुमुरा, गोटीपुआ, घुमारा, रंगबत्ती, रंगबत्ती, पाइका, पाइका, ये सब आपके ओडिशा राज्य के हो जाएंगे, ये आपको याद रखना है। ठीक है, बाकी महाराष्ट्र का हो जाएगा ये आपका लावणी, यक्षगान हो जाएगा कर्नाटक का, ये आपको कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य कुचिपुड़ी किसका है भाई? आंध्र प्रदेश का, कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य आंध्र प्रदेश का। अगला देखो सातवां प्रश्न, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ये आपको बताना है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कौन बताएगा? ऑप्शन सी, जिसने भी बोला नई दिल्ली, बिल्कुल सही है, नई दिल्ली में हो जाएगा भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। बेंगलुरु में विज्ञान संस्थान, भारतीय विज्ञान संस्थान हो जाएगा आपका बेंगलुरु में। और कौन सा है भाई? और है आपके सामने बेंगलुरु, भोपाल एमपी में वन प्रबंधन संस्थान, भारतीय मृदा विज्ञान, ये भोपाल के हो जाएंगे। ठीक है, और साथ ही साथ नई दिल्ली में एक तो आपको भारतीय कृषि और एक भारतीय मौसम विज्ञान, भारतीय मौसम विज्ञान ये भी दिल्ली में है, भारतीय मौसम विज्ञान।
मौसम विज्ञान अनुसंधान संस्थान, ये भी आपका दिल्ली में है, याद रखना ऑप्शन सी। अगला देखो आठवां प्रश्न, सियांग नदी महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? सियांग नदी महोत्सव ये आपको बताना है। सियांग नदी महोत्सव अरुणाचल, ऑप्शन ए जिसने भी दिया है सही उत्तर हो जाएगा भाई, अरुणाचल प्रदेश का हो जाएगा सियांग नदी महोत्सव, अरुणाचल प्रदेश का। अगला गुजरात का मोढेरा नृत्य महोत्सव, गुजरात का हो जाएगा मोढेरा, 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 मोढेरा नृत्य महोत्सव, नृत्य महोत्सव ये हो जाएगा गुजरात का। एक मोटेरा स्टेडियम भी था गुजरात का, उसका नया नाम नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया है भाई। नागालैंड की मैं बात करूं तो एक तुलुनी महोत्सव नागालैंड का हो जाएगा, ठीक है। बाकी आपको नृत्य महोत्सव की अलग से क्लास मिल जाएगी। नौवां प्रश्न देख लीजिए, किस राज्य की अमरोहा ढोलक को जीआई टैग मिला है? जीआई टैग से एक प्रश्न पूछा जा सकता है, यहां पर पूछा है अमरोहा ढोलक, अमरोहा ढोलक को जीआई टैग मिला है, इसका सही उत्तर कौन देगा भाई? अमरोहा ढोलक यूपी उत्तर प्रदेश की हो जाएगी, ऑप्शन सी वाले सही उत्तर है भाई। अमरोहा ढोलक उत्तर प्रदेश की। जलेसर धातु, जलेसर धातु भी उत्तर प्रदेश की, यहां पर मैं लिख देता हूं बाकी उत्तर प्रदेश के। जलेसर धातु उत्तर प्रदेश की, अमरोहा ढोलक उत्तर प्रदेश की, बनारसी पान, बनारसी पान, बनारसी पान। अगला है लंगड़ा आम, ये भी आपका उत्तर प्रदेश का, लंगड़ा आम ये भी उत्तर प्रदेश का, तो इन्हें भी जीआई टैग मिला है, यूबी यूपी के हो जाएंगे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। कागड़ा चाय हो जाएगी हिमाचल प्रदेश की, वुड कार्विंग, ठीक है, ये आपको सब याद रखना है। बाकी भी आगे चलते हैं, दसवां प्रश्न, कुनबी नृत्य निम्न में से किस राज्य का लोक नृत्य शैली है? कुनबी नृत्य पूछा है भाई, प्रश्न अच्छा है। कुनबी नृत्य, फुगड़ी नृत्य कहाँ के हैं? गोवा के हो जाएंगे। कुनबी नृत्य ऑप्शन आपका सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, गोवा का, ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर। अगला देख लीजिए ग्यारहवां प्रश्न, कामाख्या मंदिर कहां पर है? एक मंदिर से प्रश्न पूछा जाएगा, कामाख्या मंदिर यहां पर पूछा है आपको, कामाख्या माता का मंदिर, कंडरिया महादेव मंदिर, महाबोधि मंदिर, महिषासुर मर्दिनी मंदिर, तो ये मंदिर कहां पर है? कामाख्या माता का मंदिर आए तो ऑप्शन यहां पर असम कहां पर है? गुवाहाटी असम, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा भाई। यदि पूछे कंडरिया महादेव मंदिर, ये आपका हो जाएगा एमपी का, SSC GD ने पूछा है महादेव मंदिर एमपी मध्य प्रदेश का हो जाएगा। एक पूछा है महाबोधि मंदिर, महाबोधि मंदिर ये हो जाएगा बिहार का। एक महिषासुर मर्दिनी मंदिर, महिषासुर मर्दिनी मंदिर कहाँ का है? छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ का। तो ये बाकी मंदिर भी आपको याद रखना है। आगा देखो अगला भाई बारहवां प्रश्न, मानव विकास सूचकांक 2022 में भारत का स्थान, ये 2022 वाला आंकड़ा आपको याद रखना है। सूचकांक में कौन बताएगा मानव विकास सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा भाई? जिसने भी ऑप्शन ए दिया है 132वां स्थान बिल्कुल सही है। शांति सूचकांक पीस में भारत का स्थान कौन सा है भाई? शांति सूचकांक में, शांति सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? एक सौ, एक सौ छब्बीसवां, एक सौ छब्बीसवां। यदि पूछे खुशहाली सूचकांक, खुशहाली सूचकांक 2023 में भारत का स्थान 126वां, ये भी आपको याद रखना है। यदि आपको पूछ ले विश्व प्रेस स्वतंत्रता में, विश्व, विश्व प्रेस स्वतंत्रता, स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? ये हो जाएगा आपका 161वां। यदि पूछे ग्लोबल हंगर यानी कि भूखमरी में, तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में ये हो जाएगा आपका एक सौ, एक सौ सातवां, या फिर आपको एक सौ ग्यारहवां याद रखना है। न्यू अपडेट है एक सौ ग्यारहवां, ये आपको याद रखना है, ये पहले की अपडेट है। एक सौ ग्यारहवां स्थान हो जाएगा हंगर इंडेक्स में, ये आपको साथ में याद रखना है। अगला देखो तेरहवां प्रश्न क्या पूछा है, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? रंगास्वामी कप का संबंध किस खेल से है, ये प्रश्न पूछा है भाई। एक कप से प्रश्न पूछा जा सकता है किसी भी खेल में कौन सा कप संबंधित है। नारंग ये आपका वो बैडमिंटन के हो जाएंगे। रंगास्वामी कप का यहां पर पूछा है। हॉकी की ट्रॉफियां है भाई, हॉकी का कप है ये रंगास्वामी, याद रखना। किसका? ऑप्शन बी जिसने भी दिया है, रंगास्वामी हो चाहे बैटन कप हो, बैटन कप चित्र भी दिख रहा है, समझ आओ, समझदार को इशारा ही काफी है। हॉकी की खिला, हॉकी के कप है Rangaswamy, Aga Khan, Aga Khan, Beighton cup, Dhyanchand trophy, Dhyanchand trophy, Nehru trophy, Nehru trophy. तो ये सब जो भी बताई मैंने, आगा खां, रंगास्वामी, ये आपके हॉकी की हो जाएगी, याद रखना, ठीक है भाई। अगला देख लीजिए प्रश्न, ऑप्शन बी यहाँ पर सही उत्तर था। चौदहवां प्रश्न देखो, केम्पगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर है? केम्पगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर स्थित है? केम्पगौड़ा पूछा है भाई, केम्पगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अमृतसर पंजाब में कौन सा है? अमृतसर पंजाब में गुरु रामदास, गुरु रामदास अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा हो जाएगा। लखनऊ में चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, चौधरी चरण सिंह वाला हो जाएगा लखनऊ में। बेंगलुरु, यहां पर बेंगलुरु आपका ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। केम्पगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलुरु में हो जाएगा। देवी अहिल्याबाई होलकर इंदौर मध्य प्रदेश में, देवी अहिल्या, देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये हो जाएगा आपका इंदौर मध्य प्रदेश में। अगला देख लीजिए पंद्रहवां प्रश्न क्या पूछा है, सांची का स्तूप कहां पर स्थित है? सांची का स्तूप पूछा है भाई, सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में, सांची मध्य प्रदेश में। ऑप्शन यहां पर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, सांची का स्तूप। सांची के स्तूप कितने रुपए के नोट पर सांची का स्तूप भाई? 200 रुपये के नोट पर। सांची के स्तूप को यूनेस्को सूची में कब शामिल किया गया? सांची के स्तूप को यूनेस्को सूची में कब शामिल किया गया, कौन बताएगा? उन्नीस सौ उन्नबे में, उन्नीस सौ उन्नबे में, ये आपको याद रखना है। तो ये टोटली आज के टोटली 15 प्रश्न थे और कल और स्टैटिक जीके की ये क्लास लेके आ जाएंगे, उसमें कुछ और प्रश्न लेके आ जाएंगे। Police परीक्षा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।